दोस्तों अभी सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और डबाएं इस खंटी को पाकि आप देख सके हमारी वीडियो सबसे पहले सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिये गए سबसक्राइब बटन पर ख्लिप करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने और साथ ही इस घंटी को भी दबा देएं इससे आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशण मिल जाएगी और आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख सिकेंगें. तो चलिए शुरू करते हैं. आप अपने पुराने नोट और सिक्के कैसे बेचे यह बताने से पहले मैं एक बात बताना चाहूंगी कि यह वीडियो केवल एजुकेशन के लिए बनाई गई है. मैं ना तो कोई सेल हूँ ना ही कलेक्टर. सिक्कों और नोटों को बेचने की जानकारी देने से पहले आप यह बात जान ले की कौन से सिक्के और नोट कीमती होते हैं और आसानी से बिग जाते हैं. ऐसे नोट जो काफी पुराने और रेयर हो और उनके सीरियल नंबर फैंसी नंबर वाले हो जैसे की डबल साथ साच या सी या एक ही नंबर कई बार आया हो. या तो नोट में कोई मिस्प्रिंट हो ऐसे नोटों की कीमत काफी ज्यादा होती है. इसी तरह से सिक्कों में भी ऐसे सिक्के सबसे कीमती माने जाते हैं जो कम मात्रा में बनाई गए थे और बहुत आसानी से नहीं मिलते ऐसे सिक्के और नोट आपको अच्छा खासा पैसा दिला सकते हैं. अब जान लेते हैं आप इंड नोटों और सिख्कों को कहां बेच सकते हैं, तो सबसे पहले जो साइट है वह है OLX जहां पर आप अपने पुराने नोटों और कींती सिख्कों की फोटो अप्लोड करके इन्हें सीधे सीधे इंटरनेट पर डाल सकते हैं और जब कोई कलेक्टर इन्हें देखिएगा तो आपसे डाइरेक्ट संपर्थ करके इन सिख्कों को खरीद सकता है, ठीको OLX की तरह एक और वेबसाइट है जो है kwik.com वहां भी आप इसी की तरह फोटो पोस्ट करके अपने सिख्के बेच सकते हैं, इसके बाद दूसरी एक और वेबसाइट है eway. इस वेबसाइट की मदद से भी आप अपने पुराने सिख्के और नूट बेच पाएंगे पर यहां रजिस्टर करने से पहले आपको GST नमबर देना अनिवारिय होता है। देते रहते हैं और उनकी सही कीमत भी बताते रहते हैं। तो ये थे कुछ तरीके जिनके द्वारा आप अपने मूटों और सिख्कों को बेच सकते हो। कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। कमें और सकते हैं। कमें देशाने रब उनकी सही ए्या झाना म։ंट झाल झाल